अपने दैनिक जीवन में बहुत बड़ा महत्व है। जितनी इलेक्ट्रिसिटी जो है उसका संचार तंत्र है उसमें भी earthing महत्वपूर्ण है। तो सिस्टम को earthing करने की आवश्यकता कब पड़ती है? जैसे कि मान लो कोई डिस्ट्रीब्यूशन लाइन जा रही है, उसमें स्टार पॉइंट को अर्थ करना है। जैसे हमें कोई सिंगल फेज सप्लाई चाहिए, एक फेज और एक न्यूट्रल, तो न्यूट्रल जो है उसको अर्थ करके रखते हैं। जो जनरेटिंग स्टेशन पे अर्थ होता है, दूसरा सब स्टेशन पे earthing होती है। तो ये सिस्टम को बैलेंस करने के लिए, सिस्टम को बनाए रखने के लिए generating station, sub station earth किया हुआ वो न्यूट्रल है वो सब जगह जाता है। तो न्यूट्रल को अपन अर्थ करते हैं दो जगह पर। दूसरा earthing करने का मूल उद्देश्य उपकरण में earthing करना है। तो उपकरण को जो earthing करना है उसमें दो है, एक तो उपकरण की सुरक्षा, दूसरा मेन जो है वो व्यक्ति और जीव जंतुओं की झटके से सुरक्षा करना, उनको शॉक नहीं लगे, इसके लिए earthing बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ आपकी ये हो गई कि मनुष्य और जीव और पशुओं को झटके से बचाना। तो अपना earthing का ये उद्देश्य जो सबसे महत्वपूर्ण है। और इसके अलावा machine के लिए जो सुरक्षा है, मान लो आसमानी बिजली जैसे गिरती है तो आसमानी बिजली गिरने के लिए गिरती है तो पूरा प्लांट को नुकसान हो सकता है। तो इससे बचने के लिए आपको अगर earthing करके रखा है तो उसको सीधा रास्ता मिल जाता है और जो आसमानी बिजली है वो उस लाइटिंग अरेस्टर के द्वारा, तड़ित चालक के द्वारा सीधी ज़मीन में चली जाती है, तो बिल्डिंग को या machine को कोई नुकसान नहीं पहुंचता है। तो ये सुरक्षा machine के लिए हो गई। दूसरा मेन जो है वो आपका मनुष्य, जीव जंतु, पशुओं को झटके से बचाना है, ये earthing का मूल उद्देश्य है। जनरली अपन देखते हैं कि हमारे घरों के अंदर भी जो जितने भी उपकरण हैं इधर उधर ले जाने वाले, उसमें तीन पिनें होती हैं। तीन पिनें जैसे सॉकेट के अंदर भी तीन पिन होती है। सॉकेट में जो अर्थ की जो पिन होती है वो ऊपर ही ऊपर ही अर्थ की पिन होती है। अपन घरों में मैक्सिमम देखा होगा सब जगह थ्री पिन सॉकेट जितने भी होते हैं उसमें पहली जो पिन होती है वो अर्थ टर्मिनल की होती है। अर्थ टर्मिनल थोड़ा मोटा भी बनाया जाता है। वो मोटा इसलिए कि अधिक से अधिक लीकेज करंट अगर है तो वो ज़मीन में चली जाए। तो earthing का टर्मिनल मोटा बनाने का उद्देश्य ये है कि मैक्सिमम करंट जो है वो ज़मीन के अंदर चली जाए, ताकि कोई व्यक्ति इस उपकरण को चलाए तो उसको झटका नहीं लगे। जैसे कि एक एग्जाम्पल देखते हैं अपन, यहाँ पर दो फिगर देखते हैं, एक में earthing नहीं किया हुआ है और एक में earthing किया हुआ है, तो क्या फ़र्क पड़ता है। माना कि सिंगल फेज सप्लाई जैसे लगा रखी है, एक फ्यूज़ लगा दिया हमने, फ्यूज़ लगा करके नीचे कोई उपकरण है, ये घरेलू उपकरण, सपोज करो मान लो एक हीटर ही है, माना कि एक हीटर है, ये आपका एक हीटर लगा रखा है। तो हीटर में इसकी जो बाहर का जो बॉडी है इसकी, ये बॉडी का वाला भाग है, और किसी कारणवश जो एलिमेंट है, एलिमेंट का कुछ हिस्सा इसकी बॉडी को टच कर रहा है, सपोज करो ये फॉल्ट इसमें आ गया गलती से या किसी कारणवश इसमें फॉल्ट आ गया है हीटर के अंदर, तो इसका जो कंडक्टिंग वाला जो एलिमेंट वाला जो भाग है वो बॉडी को टच कर रहा है। ऐसी स्थिति में क्या होगा, जैसे यहाँ से सप्लाई जाएगी और इसका जो मेटालिक वाला भाग है इसके ऊपर करंट फ्लो होगी, और अगर कोई व्यक्ति उस मेटालिक वाले पार्ट को टच करता है, वो एलिमेंट को तो टच नहीं कर रहा है, एलिमेंट तो अंदर है, उसका मेटालिक वाला भाग है जो बाहरी कवर है, धातु का जो कवर है, उस धातु वाले कवर को जैसे ही टच करेगा तो उसको झटका लगेगा। उसका करंट बहने का जो रास्ता है उसके शरीर में से हो करके, ऐसे हो करके और ज़मीन में, क्योंकि व्यक्ति जो ज़मीन से जुड़ा हुआ है, व्यक्ति के शरीर में से हो करके करंट गुजरेगी, जिससे इसको झटका लगेगा। अब यदि हमने सिस्टम को अर्थ करके रखा है, यदि हमने उस उपकरण को हमारे घर के अंदर माना कि अर्थ किया हुआ है, जैसे ये इसकी बॉडी है वो अर्थ की हुई है और इसमें लीकेज हो गया और इस सिस्टम को हमने earthing से जोड़ रखा है, इस पूरे सिस्टम को earthing से जोड़ रखा है, मतलब हमारे घर के अंदर earthing की हुई है और हमने प्रत्येक पॉइंट को हमने अर्थ करके रखा हुआ है। ऐसी स्थिति में क्या होगा, जैसे ये लीकेज हुआ और जो लीकेज करंट है इस मेटालिक कवर से होता हुआ अर्थ तार के थ्रू ज़मीन में चला जाएगा। और हमेशा अपन जानते हैं कि करंट हमेशा छोटे से छोटा रास्ता तय करता है। बॉडी शॉर्ट है उसके बाद भी अर्थ किया हुआ है और आपने जैसे ही इसको संपर्क में आते हैं तो आपके शरीर में से करंट जो जाएगी उसकी मात्रा बहुत कम होगी, नहीं के बराबर। पहली बात इसमें करंट जाएगी नहीं, शरीर में से होकर करंट नहीं जाएगी, मैक्सिमम करंट इसमें से होके जाएगी। लीकेज करंट जितनी भी है मैक्सिमम करंट अर्थ के रास्ते से ज़मीन में चली जाएगी, तो व्यक्ति की बॉडी में से करंट जाएगी नहीं। और हमारा अगर मान लो सिस्टम है, ये तंत्र ठीक ठाक बना हुआ है, मान लो फ्यूज़ आपका पाँच एम्पेयर का एक निर्धारित रेटिंग का है, तो ये फ्यूज़ ही यहीं से ब्रेक हो जाएगा और सिस्टम को डेड कर देगा। तो ये फ़ायदा होता है earthing का। earthing अगर किया हुआ है, आपके घर में भी अगर earthing किया हुआ है और कोई ऐसा धातु वाला उपकरण जिसकी बॉडी मेटल की है और उसमें से कहीं लीकेज हो गया और मेटल के ऊपर आपका इलेक्ट्रिसिटी फ्लो होनी शुरू हो जाती है, तो वो earthing सिस्टम के द्वारा सीधा लीकेज करंट ज़मीन में चला जाएगा। और अगर आप फिर उसको हाथ लगाएंगे तो आपके शरीर में से होकर करंट नहीं गुजरेगी, जिसके कारण आपको झटका नहीं लगता है। तो earthing जो है वो ये काम करता है कि व्यक्ति या मनुष्य जीव जंतु को इलेक्ट्रिक शॉक से सुरक्षा प्रदान करता है। अब ये earthing हमारा करना कैसे रहा, ये कई बार क्या होता है कि छोटी सी रोड लेकर के ना ज़मीन में गाड़ दी, तो ये थोड़ा तरीका सही नहीं है। तो प्रॉपर earthing किस प्रकार से की जाएगी, तो जिसमें एक भी एक नियम दे रखा है कि बी आई एस तीस तैंतालीस, जी है ना, तीस तैंतालीस उन्नीस सौ छियासठ के अंतर्गत ये earthing की कुछ विधियाँ दे रखी है।
स्टैंडर्ड आईएसआई, ये B I S, B I S bureau of Indian standard के हिसाब से इसमें दो विधियां दे रखी हैं। एक तो है plate earthing, plate earthing और दूसरी होती है pipe earthing. Plate earthing और pipe earthing, ये दो मेथड हैं जिसके सहायता से earthing कर सकते हैं और ये एक स्टैंडर्ड नियम के आधार पर आपको earthing करनी है। अब अपन देखते हैं कि विधियां जो इसका विस्तार से वर्णन plate earthing किस प्रकार से करनी चाहिए और इसमें क्या-क्या नियम दे रखे हैं, किस रूल्स के आधार पर plate earthing की जाती है, किस प्रकार से आपके न-, pipe earthing की जाती है, उसका क्या सिस्टम है। तो कोशिश ये करें कि अपन earthing हर घर के अंदर करके रखें और कैसे करना है अपन एक विधि देख लेते हैं कि plate earthing और pipe earthing किस प्रकार से की जाती है। earthing की दो विधियां हैं, एक तो plate earthing है और एक pipe earthing है। तो plate earthing जैसा आप ये देख रहे हैं डायग्राम के अंदर, तो plate earthing में आपको जो plate है, महत्व यही है कि plate earthing में plate आप जीआई की या कॉपर की कैसे भी आप ले सकते हो। ये प्लेट्स की साइज़ जैसे ये 60 सेंटीमीटर बाय 60 सेंटीमीटर और 3.18 मिलीमीटर मोटी अगर कॉपर की लेते हैं तो 60 बाय 60 और 3.18, ये खास तौर से ध्यान रखना क्योंकि क्वेश्चन इस टाइप से आ सकता है कि मैक्सिमम जो परीक्षा में क्वेश्चन 3.18 एम एम मोटाई कॉपर की है तो, और जीआई की है तो 6.3 एम एम मोटी जो होनी चाहिए, 60 सेंटीमीटर बाय 60 सेंटीमीटर ये साइज़ तो फिक्स है। और ये plate जो है वो यूँ ऐसे वर्टिकल स्थिति में लगाई जाती है और उसमें नमक और कोयले की जो परतें हैं 15-15 सेंटीमीटर की परतें ऐसे लगानी है। तो सबसे पहले ऊपर ये कास्ट आयरन का बॉक्स और डायग्राम जैसे आपको देखना है तो ड्राइंग के अंदर भी देख लेना और थ्योरी में ड्राइंग इसकी अच्छी तरह साफ सुथरी बना लेना। तो ये एक बॉक्स लगाना, बॉक्स के अंदर एक pipe होगा और pipe की जो साइज़ है वो 19 एम एम डायमीटर का जो pipe है वो पानी के लिए, कि अगर गर्मी के टाइम में जैसे मान लो ज़मीन में नमी नहीं हो उस समय हमारा earthing अच्छा बना रहे, इसके लिए अपन समय समय पे इसमें पानी डालते रहते हैं। अगर मान लो earthing का रेजिस्टेंस ज़्यादा हो गया, एक ओम चाहिए, एक ओम से अधिक हो गया, इसका मतलब earthing हमारा सूख गया है। तो earthing का प्रतिरोध कितना होना चाहिए, एक ओम से अधिक नहीं होना चाहिए। तो ज़्यादा हो गया तो इसमें पानी डाल के रखो और इसमें जो नमी बराबर बनाए रखो। तो इसमें नमक और कोयले की जो परतें हैं ये, इसके साथ में एक pipe और चलता है जो अर्थ वायर को यहाँ से लेकर के ऊपर की ओर लेके जाते हैं। तो अर्थ वायर जो है, earthing वायर जो है वो 8 गेज से पतला नहीं होना चाहिए। वो अर्थ वायर यहाँ plate से, अगर आप जीआई की plate ले रहे हैं तो जीआई का ही तार और जीआई के ही नट बोल्ट आपको लेने हैं, और अगर आप कॉपर का ले रहे हैं तो कॉपर का ही तार और कॉपर का ही नट बोल्ट लेकर के उसको इस प्रकार से क्लैंप करके plate को ऐसे लगाना है, plate को यूँ खड़ी लगाना है और यहाँ पर नट बोल्ट लगा करके इससे तार लेना है आपको। और plate को हो सके तो जैसे प्रैक्टिकली थोड़ी सी प्रॉब्लम आती है तो प्रैक्टिकल में अपन क्या करते हैं कि मतलब जो अच्छा अगर मजबूत करना है तो अपन वो plate के साथ ये रह करके ना वेल्डिंग के टाँके या मतलब सोल्डरिंग वगैरह कर देते हैं, ताकि ज़मीन में जाने के बाद हो सकता है कुछ टाइम के बाद मान लो आपका वायर और plate के बीच में कंटिन्यूटी ब्रेक हो जाए। कई बार ऐसा होता है जनरली, एक दो जैसे कि अर्थ में ये फॉल्ट भी आया कि हमने अर्थ तो सब कंप्लीट कर दिया और कुछ टाइम के बाद जो है वो लंबी सेवाएं नहीं दे सका है वो अर्थ, तो उसकी लंबी सेवाएं आपको लेने के लिए क्या करना है कि आपको जो plate है, plate के साथ जो वायर जा रहा है उसके ऊपर सोल्डरिंग या वेल्डिंग कर दो तो वो लंबे समय तक अंदर ही रहेगा। और दूसरी बात, उस तार को इतना लंबा ले लो और दो तीन लेयर लेकर के डबल तार लेकर के यहाँ बाहर तक लेके आओ, ताकि ज़मीन के अंदर जो है वो लंबे समय तक कोई प्रॉब्लम भी आ जाए तो एक तार गल गया तो दूसरा तार भी चिपका रहेगा, तो आपको ये नहीं करना पड़ेगा। दूसरी बात ये कि जैसे अपन प्रैक्टिकली करने जाते हैं तो खड्डा तो अपना तीन बाई तीन का जैसे खड्डे की जो गहराई है वो मिनिमम डेढ़ मीटर, डेढ़ मीटर से नीचे आपकी plate रहनी चाहिए। डेढ़ मीटर मतलब हो गया आपके छः फीट के आसपास, छः सात फीट के आसपास। तो सात फीट का खड्डा अगर करने जाते हैं तो उसमें क्या होता है कि बहुत ज़्यादा चौड़ाई हो जाती है। तो आपको क्या करना है, एक छोटा सा कोई ड्रम या ऐसे जालीदार, कोई जालीदार ऐसा गोल इसके साइज़ का लेकर के ना उसमें नमक और कोयला भर करके और फिर पूरा का पूरा डब्बा जो है वो ज़मीन में उतार देना है। ऐसा ड्रम टाइप लेकर के बीच में छेद कर देना है और वो ऐसा ड्रम बना करके, अब ये प्रैक्टिकली बात आ गई कि जैसे हमको earthing करना है, earthing हमने एक कट्टा कोयला मंगा लिया, ये दो कट्टे जो मोटा डली वाला नमक आपने ले लिया है और उसको earthing करने के लिए बैठे हैं, तो अपन करें तो करें कैसे, खड्डा तो बहुत बड़ा है, अगर एक कट्टा डाल दिया तो नीचे एक खाली पंद्रह सेंटीमीटर की लेयर भी नहीं लगेगी और पूरा मटेरियल ख़त्म हो जाएगा। तो अपने को इतना मटेरियल नहीं, तो plate के चारों ओर, plate के इसमें देखा कि छः छः इंच दोनों चारों ओर होना चाहिए। तो एक डिब्बा जैसा ऐसा ले लिया, थोड़ा बड़ा डिब्बा, उस plate के साथ जैसा बड़ा डिब्बा लेकर के और डिब्बे के साइडों में छेद कर दो, ठीक है। डिब्बे के साइडों में छेद कर दिया, वो डिब्बा ले लिया और डिब्बा का डिब्बा जो है वो ज़मीन में नीचे की तरफ जितना गहरा आपको करना है वहाँ उतार दिया, साइडों में नमक और कोयला और बीच में आपकी plate रख दी और pipe ऊपर निकाल ही लिया है। तो ये अर्थ पिट इस प्रकार से प्रैक्टिकली तैयार करना है। तो बाकी थ्योरी का तो ये डायग्राम आपका है ही है, तो थ्योरी में इस प्रकार से करना ही है, तो प्रैक्टिकली करना हो तो आपको डिब्बा लेकर के नीचे गहराई में उतार दो और उसके बाद सारी मिट्टी ऊपर भर दो। एक pipe जो है पानी के लिए एक pipe और दूसरा pipe है उसमें से अर्थ वायर आपका बाहर निकल रहा है। अब दोनों की ये विशेषता नॉर्म्स दे रखे हैं, उसके हिसाब से उन्नीस एम एम डायमीटर का ये pipe होना चाहिए पानी के लिए और बारह पॉइंट सात एम एम का जो pipe है वो वायर निकालने के लिए। तो वायर निकल गया, pipe अलग हो गया और पानी के लिए pipe अलग हो गया। तो इस प्रकार से आपकी जो है वो plate earthing की जाती है। उसमें क्वेश्चन यही आ सकता है कि इसमें ज़्यादातर क्वेश्चन ये थ्योरेटिकल एग्जाम में ये आते हैं कि plate की साइज़ क्या होनी चाहिए। तो ये ध्यान रखना है कि 60 सेंटीमीटर बाय 60 सेंटीमीटर तीन पॉइंट अट्ठारह एम एम तो है कॉपर के लिए, और जी आई अगर है तो 60 सेंटीमीटर 60 सेंटीमीटर और छः पॉइंट तीन एम एम मोटाई जो उसकी थिकनेस है वो जी आई के लिए है।
और उसको कितनी गहराई में डालना चाहिए तो डेढ़ मीटर गहराई में। ये तो हो गया आपका plate earthing. और रेजिस्टेंस इसका एक ओम से कम होना चाहिए, अधिक नहीं होना चाहिए। अब दूसरा जो है आपका pipe earthing. तो दोनों में से कोई भी एक मेथड आप ले सकते हैं। अगर आपके पास में pipe अवेलेबल है तो आप pipe ले लें, लेकिन pipe में फिर अड़तीस एम एम डाई का जी आई pipe चाहिए आपको earth electrode के लिए। और earth electrode जो है वो लगभग एक मीटर का होना चाहिए, बाकी की ये ढाई मीटर गहराई में उसको डालना है। तो ये pipe उसमें बीच बीच में ऐसे छेद कर देने हैं, zig zag type, zig zag type ऐसे छेद करके। और इसका भी मेथड वही है, आप एक डिब्बा लें, बीच में एक बार pipe रख दें चारों ओर, थोड़ा एक बार पहले कोयला डालना है कि नमक डालना है ये कन्फ्यूज़न है, तो पहले आप कोयला डाल दो, फिर नमक की परत डाल दो, फिर कोयले की परत, एक फिर नमक की परत, ऐसे करके बीच में ऐसे रख करके चारों ओर जो है वो डिब्बे के चारों ओर भर दो, डिब्बे के चारों ओर छेद कर दो। पहले ही छेद करके तैयार रखो, फिर डिब्बे को रख करके plate बीच में, pipe बीच में रखो और साइडों में मटेरियल भरते जाओ और पूरा पूरा डिब्बा एज इट इज़ पूरा सेट किया हुआ नीचे ज़मीन में डाल के फिर मिट्टी भर दो। तो ये हो गया आपका प्रैक्टिकली सॉल्यूशन। थ्योरी में ये ड्राइंग आपकी है ही है। तो इस तरह की जो है pipe earthing में pipe लेना है आपको, ये उन्नीस एम एम डाई का ये pipe लेना है। pipe लेकर के ना जैसा ये डायग्राम में जो दे रखा है इस हिसाब से आपको pipe earthing करनी है। बाकी मोटे-मोटे तौर पर अर्थ का जो रेजिस्टेंस है वो एक ओम से कम होना चाहिए। इसमें pipe earthing में एक विशेषता है कि pipe में आपको अलग से दो pipe लगाने की जरूरत है। जैसा कि आपका plate earthing में था दो pipe थे, एक अर्थ वायर के लिए था और एक पानी डालने के लिए। तो इसमें ये पानी डालने के लिए भी pipe वही है और अर्थ वायर इसी में से निकाला जाएगा। तो अर्थ वायर भी इससे निकाल करके नहीं, यहाँ एक निप्पल लगा करके और निप्पल से आप वायर उसका बाहर निकाल लेते हैं। यहाँ एक रिड्यूसर लगाया जाएगा, एक रिड्यूसर जो अड़तीस एम एम से उन्नीस एम एम डायमीटर का रिड्यूस करना, उसको रिड्यूसर कहते हैं, जो बड़े डायमीटर से छोटे डायमीटर का जाता है, वो सारी एसेसरीज लगा करके ये इस प्रकार से आपका ये pipe earthing किया जाता है। तो ये आपने देख लिया कि earthing या तो plate कर दो या pipe कर दो। अब इनको टेस्ट करना है तो अर्थ टेस्टर से उसको चेक करना।